दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Mahekta India पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बंदा सिंह बहादुर की शहादत के बाद सिखों के पास ऐसा कोई नेता नहीं रहा जो उनको संगठित करके उनका सही दिशा में नेतृत्व कर सके। इसलिए कई वर्षों तक अलग-अलग संघर्ष करने के बाद ये पैंसठ जत्थों में बंट गए। सन सत्रह सौ सैंतालीस में सरदार कपूर सिंह ने पैंसठ अलग-अलग जत्थों में बटे हुए सिख समुदाय को बारह मिसलों के रूप में इकट्ठा किया, जिनको दल खालसा कहा गया। इन मिसलों में भी आपस में संघर्ष होते रहते थे क्योंकि उनके अधिकार वाले क्षेत्रों को जमीन पर चिन्हित नहीं किया गया था, मतलब सीमाओं की निशानदेही नहीं की गई थी कि किसका एरिया कहाँ तक है। इसलिए दो मिसलों के बीच बॉर्डर्स पर अक्सर किसानों के बीच संघर्ष होता रहता था, जिन संघर्षों में मिसल के मुखियाओं को भी शामिल होना पड़ता था। दोस्तों, आज एक ऐसी ही घटना की बात करेंगे जिसका जिक्र कई इतिहासकारों द्वारा किया गया है। क्योंकि ये घटना जुड़ी हुई है सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया से, तो उनके व्यक्तित्व के बारे में आपको थोड़ा बता दें। हालांकि उनके जीवन वृत्तांत के लिए अलग से सेपरेट वीडियोस जल्दी ही आप चैनल पर देखेंगे। सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया एक बहुत संतोषी व्यक्तित्व के धनी थे। अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए किसी क्षेत्र पर हमला करना उनका उद्देश्य कभी नहीं रहा। पंथ ने उनको सुल्तान उल कौम के दर्जे तक पहुंचाकर असाधारण गौरव प्रदान किया था और वो इस पद से पूरी तरह से खुश और संतुष्ट थे। इसी कड़ी में हम देखते हैं कि सरहिंद और लाहौर की जीत के बाद भी उन्होंने केवल कुछ ही एरिया को अपने खुद के कंट्रोल में रखा। सरहिंद विजय के बाद वहां का बड़ा भाग पटियाला के तहत चला गया, जबकि छोटे क्षेत्र दूसरे सरदारों के पास चले गए। लाहौर पर विजय कुल मिलाकर कन्हैयाओं, सुकरचकियों और भंगियों की कोशिशों का परिणाम थी और इन मिसलों ने वहां के कई क्षेत्रों पर कब्जा भी कर लिया था। सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया कभी भी किसी क्षेत्र को पाने के लिए लालची नहीं थे और ना ही उन्होंने अपने उच्च पद का कोई अनुचित लाभ उठाया, ऐसा इतिहास में हमें मिलता है। उदाहरण के लिए उन्होंने कभी भी अपने परिवार के सदस्यों और रिश्तेदारों के लिए कोई पक्षपात नहीं किया। अब बात उस घटना की जिसके जिक्र के साथ हमने वीडियो की शुरुआत की थी। दोस्तों, ये घटना थी सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया के छोटे भाइयों माली सिंह और तारा सिंह द्वारा सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया को बंदी बनाने की और फिर उसके बाद सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया के साथ दूसरे मिसल सरदारों के विरोध के कारण उनका सम्मानजनक तरीके से रिहा किया जाना। हुआ ये कि अहलूवालिया मिसल और कन्हैया मिसल का रामगढ़िया मिसल के साथ झगड़ा हुआ जो काफी बढ़ गया था। इस प्रकरण के बारे में सैयद खलीफा मोहम्मद हसन अपनी किताब तारीख पटियाला जो अठारह सौ अठहत्तर में लिखी गई थी, उसमें कहते हैं कि एक बार सरदार जस्सा सिंह बटाला से दो मील दक्षिण में अच्चल की तरफ जा रहे थे, जहां फागुन सुदी चौदह को एक मेला लगता था। शायद वो उस समय पठानकोट या पहाड़ों की तरफ से आ रहे थे। सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया के छोटे भाइयों खुशहाल सिंह, माली सिंह और तारा सिंह ने अचानक उन पर हमला कर दिया और उनको बंदी बना लिया। ऐसा लगता है कि उस समय सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया के साथ ज़्यादा संख्या में आदमी नहीं थे, क्योंकि यहाँ पर मोहम्मद हसन ने सरदार अहलूवालिया की तरफ से किसी प्रकार के प्रतिरोध या लड़ाई का जिक्र नहीं किया है। जब ये बात सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया को पता चली तो उन्होंने सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया को एक ताजनुमा टोपी, घोड़ा और एक पालकी भेंट की और उन्हें बड़ी गर्मजोशी के साथ विदा किया। इसके अलावा किताब तारीख रियासत कपूरथला में भी इस घटना का जिक्र है, जिसके अनुसार सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया उस दिन नंगल गांव के पास सैर और शिकार करने में व्यस्त थे। इस गांव की पहचान तो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है, लेकिन अनुमान लगाया जा सकता है कि यहाँ गुरदास नंगल का जिक्र किया गया है, जहां माली सिंह रामगढ़िया अचानक एक बड़ी सेना के साथ पहुंचे और यहाँ आगे कहा गया है कि वहाँ लड़ाई हुई जिसमें सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया को दो गोली भी लगी। लेकिन सैयद मोहम्मद हसन का विवरण यहाँ ज़्यादा सही लगता है। हालांकि सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया ने इस मामले को समझदारी से संभालने की कोशिश की, लेकिन ज़्यादा लंबे समय तक इसको दबाया नहीं जा सका। अब इस घटना से जुड़े दूसरे एक और पहलू पर बात करते हैं दोस्तों। वो पहलू जुड़ा हुआ है कन्हैया मिसल और रामगढ़िया मिसल के बीच की दुश्मनी से। पंथ के सम्राट और सुल्तान उल कौम सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया को बिना किसी तुक या कारण के रामगढ़ियों द्वारा अपमानित किया गया। सरदार जय सिंह कन्हैया ने इसे न सिर्फ अपने बल्कि पूरे पंथ के अपमान के रूप में देखा। इसके अलावा एक पुरानी वजह भी थी जिसके कारण इन दो मिसलों के बीच दुश्मनी चली आ रही थी। जिस समय कसूर शहर पर इन्होंने मिलकर हमला किया और जब वहां से लूट की संपत्ति को बांटने की बात आई तो उन्हीं माली सिंह रामगढ़िया ने, जिन्होंने सरदार जस्सा सिंह अहलूवालिया के ऊपर हमला किया था, यहाँ पर भी परंपरा के अनुसार लूट की संपत्ति को कन्हैया सरदारों के साथ शेयर करने से यानी उनका हिस्सा देने से इनकार कर दिया और सारी संपत्ति अपने पास रख ली। सरदार जस्सा सिंह रामगढ़िया ने अपने भाई का इस बात के लिए विरोध किया, लेकिन माली सिंह इस बात पर अड़े रहे तो वो भी चुप हो गए। इस कार्रवाई ने प्रसिद्ध मिसलदार सरदारों के बीच चली आ रही प्रथा और परंपरा को तोड़ा, जो उनके बीच दुश्मनी का कारण बनी। कन्हैया और रामगढ़िया मिसलों के क्षेत्र की सीमाएं कई जगहों पर एक दूसरे से मिलती थीं। ऐसी परिस्थितियों में गलतफहमी, मतभेद और मामूली झगड़े होना आम बात थी। दोस्तों, पंजाब के किसानों के बारे में कहा जाता है कि उनको अपनी ज़मीन से बहुत प्यार है और वो एक एक इंच ज़मीन के लिए मरने मारने के लिए तैयार रहते हैं। इसलिए इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है कि कन्हैया और रामगढ़िया सरदार अगर अपने अपने लोगों का पक्ष लेते हैं तो उनके बीच झगड़ा बढ़ जाए। इन मिसलों के बीच में झगड़ा बढ़कर इतना भयानक हो गया कि परिणाम स्वरूप रामगढ़िया सरदारों को रियारकी और दोआबा में अपना क्षेत्र खाली करने के लिए मजबूर होना पड़ा और कुछ समय के लिए उनको पटियाला के महाराजा के पास शरण देनी पड़ी थी।